नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह सीएम Yogi Adityanath ने अपने राज्य में चैत्र नवरात्रों की तैयारी शुरू कर दी है। इसको लेकर उन्होंने पूरे राज्य में किस तरह की घोषणा की है और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह समाजवादी पार्टी लगातार हिंदू धर्म के खिलाफ रहती है, मुसलमानों को खुश करने की कोशिश करती है, जो हमेशा ही वो चलता आया है और आज भी निरंतर ये वही प्रयास कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Yogi Adityanath की कि किस तरह उन्होंने चैत्र नवरात्रों की तैयारी की है। दरअसल उन्होंने घोषणा की है कि देवी माता का जो भी मंदिर है उन सभी में चैत्र नवरात्रों के समय पर दुर्गा सप्तशती का पाठ किया जाएगा, भजन कीर्तन किए जाएंगे। इसके अलावा राम नवमी को रामचरितमानस का पाठ होगा और कन्या पूजन भी किया जाएगा। इस तरह की घोषणा Yogi Adityanath ने की है। तो आप सोच रहे होंगे इसमें खास बात क्या है। इसमें खास बात यह है कि यहाँ पर इस सभी चीजों के लिए सरकार ने एक योजना बनाई है एक लाख रुपए देने की। सभी राज्य के जो जिलाधिकारी हैं उन सभी को ये जो कार्यभार है सौंप दिया गया है। उनको ये बोल दिया गया है कि यहाँ पर एक सूची बनाई जाए, सभी उन मंदिरों को चिन्हित किया जाए जिनमें ये कार्य किया जाना है और सारी व्यवस्थाओं को देखा जाए, किया जाए। हर मंदिर में दुर्गा सप्तशती का पाठ किया जाए, भजन कीर्तन किया जाए, इस तरह की बातें की जाए और रामनवमी वाले दिन रामचरितमानस का पाठ भी किया जाए। वही रामचरित जिसको लेकर जो देश में कुछ मूर्ख व्यक्ति हैं, कुछ मूर्ख लोग हैं, मूढ़ लोग हैं, जिनको बिल्कुल भी सोचने समझने की अकल नहीं है कि किस तरह किस धर्म के बारे में, किस ग्रंथ के बारे में बोलना चाहिए। लगातार रामचरितमानस की अवहेलना की, उसकी प्रतियां जलाई और उसमें वो समाजवादी पार्टी का वो नेता भी शामिल है। वहीं लगातार सीएम Yogi Adityanath दो हज़ार सत्रह में सत्ता में आए, मुख्यमंत्री बने उत्तर प्रदेश के, और तभी से ही उन्होंने जो कार्यभार संभाला है, जो उत्तर प्रदेश की रूपरेखा बिल्कुल ही बदल दी है। उन्होंने कानून व्यवस्था तो बनाई ही बनाई। Yogi Adityanath अध्यात्म में भी है, वो गौरक्षा पीठ के महंत हैं, एक भगवाधारी संत हैं। और जब ये उन्होंने साबित करके दिखाया है कि एक भगवाधारी संत, एक महंत, एक आध्यात्म को मानने वाला व्यक्ति अगर राजनीति में उतर आए तो उसका चरित्र भी राजनीति में खुलकर सामने आता है और उसका चरित्र सामने आकर पूरे देश की, पूरे राज्य की रूपरेखा बदल देता है। और वही सीएम Yogi Adityanath ने किया है, पूरे राज्य की रूपरेखा बदल डाली है। ये वही सीएम Yogi Adityanath हैं जो सीएम आवास पर जब रहने गए थे तो वहां के जो बड़े-बड़े गद्देदार गद्दे हैं सोने के लिए, मखमल की गद्दे दिए जाते हैं, कालीन बिछी होती है, जो लग्जरियस लाइफ है वो दी जाती है। उन सभी चीजों को अपने आवास से उखाड़ फेंका और बड़े ही साधारण बिस्तर किया जिस पर वो आसन लगाकर जीवन व्यतीत करते हैं, सात्विक भोजन करते हैं, गाय का दूध पीते हैं। जिन गायों की वो सेवा किया करते थे आज वो गाय सीएम आवास में है और लगातार निरंतर उनकी सेवा कर रहे हैं। नवरात्रों में दुर्गा माता का व्रत करते हैं और कन्या पूजन भी करते हैं। ऐसी ही चीज हमने नरेंद्र मोदी जी के टाइम पर भी देखी थी। जब 2014 में वो प्रधानमंत्री बने थे तो नरेंद्र मोदी जी ने भी नवरात्रों के उपवास किया और जिसके बाद कन्या पूजन भी किया। पूरा देश ने, पूरे देश ने ये दृश्य पहली बार देखा था कि किसी प्रधानमंत्री ने इस तरह के काम किए हो, इतना आध्यात्मिक हो, जिन्होंने नवरात्र के व्रत भी किए और जिसके बाद कन्या पूजन भी किया। नहीं तो आए साल यही देखा जाता था कि रोजे रखने में और जो ये पार्टियां होती थी, जालीदार टोपियां पहनकर ये पार्टियां की किया करते थे, रमजान के महीने में सारी चीजें होती थी, इन लोगों को खुश करने के लिए आए दिन ये चीजें होती थी। ये सारी चीजें आम बात थी देखने के लिए। सपा ने अब ये सारी चीजें हुई, वहां पर Yogi Adityanath जी ने ये घोषणा की कि हर जगह पर फंड देंगे, हर जिला, हर जिले में एक एक लाख रुपए का फंड दिया जाएगा, हर जगह दुर्गा सप्तशती का पाठ होगा और भजन कीर्तन होगा। तो भाई ऐसा Yogi Adityanath करें और विपक्षियों को मिर्ची ना लगे, समाजवादी पार्टी को खास तौर पर मिर्ची ना लगे, ऐसा हो ही नहीं सकता। भाई मिर्ची लग लग के इन्हें इतना तीखा लगा कि ये बोलने पर मजबूर हो गए। समाजवादी के पार्टी के एक नेता बोलते हैं कि भाई यहाँ पर और भी धर्म रहते हैं, सिर्फ हिंदू धर्म क्यों, हिंदू धर्म को ही पैसे क्यों दिए जा रहे हैं जिससे पूजा पाठ और आरती करवाई जा रही है? ऐसे तो और भी धर्म है, मुस्लिम भी है, सीधे सीधे तौर पर मुस्लिमों का नाम ले दिया। जी हाँ, तुम तो बोलोगे ही, मुस्लिमों को तुमने वोट बैंक के लिए इतनी हेल्प जो की है। सभी को याद है साल 2012 में अखिलेश यादव की सरकार बनी थी, जिसके बाद उन्होंने अपने चुनाव जो हुए थे उसके बाद ही बिल पारित कर, उसके बाद ही योजना चलाई थी कि उनके लिए कब्रिस्तान बनाए जाएंगे। 2012 में अखिलेश यादव की सरकार आई और जिसमें उन्होंने चार स-, चा-, पंद्रह मार्च 2012 को यहाँ पर UP की जो कैबिनेट थी उसमें प्रस्ताव रख दिया और 4 सितंबर को कैबिनेट में अल्पसंख्यक के हिसाब से सिख, पारसी, जैन, बौद्ध और मुसलमान, इनके हिसाब से ये कहा गया कि इनके जो अंतिम समय में जिस जगह पर इन्हें इनकी अंत्येष्टि की जाती है उस जगह को निर्धारित चार दीवारी में बदला जाएगा, जिसके नाम पर हुआ क्या, सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए किया गया, बाकी किसी धर्म के लिए नहीं किया गया। सिर्फ मुसलमानों के लिए ही कब्रिस्तान बनाए गए। और आए साल जितने साल ये लोग सत्ता में रहे 200, 200, 200 करोड़ दिए गए। और जो आखिरी साल था इनका 16-17, साल 2016 से 17 में 400 करोड़ दे, दिए गए।
तब सोचा कि भाई हिंदुओं के भी तो वोट चाहिए, हिंदुओं को भी तो खुश करना पड़ेगा, इतने साल नहीं किया, आखिरी में कर देते हैं, आखिरी में दे देते हैं। 400 करोड़ मुसलमानों की चार दीवारी के लिए, उनकी कब्रिस्तान के लिए दी गई और हमारे शमशान घाट के लिए, हिंदुओं के शमशान घाट के लिए क्या दिया गया? 127 करोड़ मात्र। कहाँ 1200 करोड़ और कहाँ आकर इन्होंने 127 करोड़ दिए हैं। हिंदुओं को पागल समझा है, जनता पागल है। और इन्हें कब्रिस्तान के फंड की आड़ में भारी घोटाला हुआ, जैसे कि आरोप लग रहे हैं, जिसकी जांच के जो ऑर्डर है वो सीएम Yogi Adityanath दे चुके हैं। अब जांच होगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इसके अलावा जब भी हिंदू धर्म की बात आती है तब इन लोगों को मिर्ची लग जाती है। ममता बनर्जी हो या केजरीवाल हो, इस पर बैन लगाने की बात करते हैं कि ये देश तो सेकुलर है जी, यहाँ पर कैसे ये सब हो सकता है। बाकी धर्मों के लिए किसी को ये चीजें याद नहीं आती कि ये देश सेकुलर है। बस हिंदू धर्म की बात आए तो ये उफन उफन कर ऊपर आते रहते हैं। वहीं सीएम Yogi Adityanath जी के आगे मैं नतमस्तक हूं कि किस तरह उन्होंने उत्तर प्रदेश की काया पलट कर दी। अब उत्तर प्रदेश वो उत्तर प्रदेश नहीं रहा जो आज से 6-7 साल पहले था। अब उत्तर प्रदेश कोई और उत्तर प्रदेश है जहां पर हिंदू बहनों की, जो भी बहन, माताएं बहनें चाहे किसी भी धर्म की हो, सभी की आबरू सुरक्षित है। जहां पर लॉ एंड ऑर्डर इतना अच्छा है, महिलाएं बेफिक्र होकर बाहर जाती हैं। जहां पर मंदिरों का कायाकल्प हुआ है लगातार, जो Yogi Adityanath और नरेंद्र modi की सरकार आई है, bjp आई है, इन्होंने ही ये मुहिम उठाई है कि हिंदू धर्म की तरफ भी तो ध्यान दिया जाए। एकमात्र bjp ऐसी पार्टी है जो हिंदू धर्म की तरफ ध्यान दे रही है, मंदिरों का जो पुनर्निर्माण करा रही है, वहीं दूसरी तरफ ऐसे अनुष्ठान कराते रहते हैं। अब उत्तर प्रदेश में ये बात साबित हो गई है। सीएम Yogi Adityanath ने जो कहा कि ये भजन कीर्तन, दुर्गा सप्तशती का पाठ, पूजा, ये सारी चीजें होंगी, मेरे हिसाब से तो ये संकेत है कि देश अगर हिंदू राष्ट्र होगा तो कैसा होगा। ये एक उन्होंने एक प्रतिरूप स्थापित कर दिया है कि अगर देश हिंदू राष्ट्र हो गया तो कैसा होगा। तो इसमें ये मुहिम चालू हो गई है देश को हिंदू राष्ट्र बनाने की। मेरे हिसाब से उत्तर प्रदेश हिंदू राष्ट्र अभी बन गया है। उत्तर प्रदेश में ये मुहिम चालू हो गई है। Yogi Adityanath अभी पूरे देश के प्रधानमंत्री नहीं है, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और उसी स्तर पर उन्होंने अपने, अपने राज्य की कायाकल्प की है, अपने राज्य में ये सारी चीजें की हैं। जो ये माफिया है इन सभी को ठिकाने लगाया है और दे अपने राज्य में पुनः राम राज्य स्थापित कर दिया है। अब दोबारा राम राज्य उत्तर प्रदेश में स्थापित हो गया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए think tank.